Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। बच्चों, आज हम इस Video में Qualification और qualifying examination code के बारे में बात करेंगे। नीट का एप्लीकेशन फॉर्म fill करते समय ज़्यादातर स्टूडेंट को इसके बारे में डाउट रहता है कि कौनसा कोड fill करें। तो आइए मैं आपको कोड वाइज इसके बारे में जानकारी दे देता हूँ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कोड वन की। तो कोड वन उन स्टूडेंट को fill करना है जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के Appearing कैंडिडेट हैं, यानी कि इस साल उनका ट्वेल्थ का एग्ज़ाम होना था और इसी साल उनका रिजल्ट आना बाकी है अभी। तो ऐसे कैंडिडेट एप्लीकेशन फॉर्म में Appearing ऑप्शन fill करके कोड वन fill कर देंगे। लेकिन ध्यान रहे कि आपका फर्स्ट काउंसलिंग के टाइम में एग्जाम होने के बाद में जब फर्स्ट काउंसलिंग होगी उस समय आपने ट्वेल्थ क्लास पास कर ली है और जो मिनिमम मार्क्स रिक्वायर्ड हैं वो आपने पूरे कर लिए हैं, ये कंडीशन है इसमें। इसके बाद में हम कोड टू की बात करें तो कोड टू उन कैंडिडेट को fill करना है जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी, इसमें टू थाउजेंड नाइनटीन, एटीन या इससे पहले पास कर ली है और वो ड्रॉपर कैंडिडेट हैं, यानी कि उन्होंने फर्दर आगे कहीं एडमिशन नहीं लिया है, वो सिर्फ नीट की तैयारी ही कर रहे हैं, तो ऐसे कैंडिडेट को कोड टू fill करना है। अभी कोड टू उन कैंडिडेट को भी fill करना है जिन्होंने साइंस स्ट्रीम के अलावा कहीं एडमिशन लिया है, जैसे बीए, बीकॉम, एलएलबी, उनमें अगर एडमिशन लिया है तो उन कैंडिडेट को भी कोड टू ही fill करना है। इसके बाद में हम बात करते हैं कोड थ्री की। तो कोड थ्री उन कैंडिडेट को fill करना है जिन्होंने इंटरमीडिएट या pre degree examination science stream से पास कर रखी है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी के साथ, जिसमें प्रैक्टिकल भी शामिल हैं और इंग्लिश एक कंपलसरी सब्जेक्ट रहा हो। ऐसे एग्जामिनेशन कर्नाटका, महाराष्ट्र जैसे स्टेट में होते हैं, तो उन स्टूडेंट को कोड थ्री fill करना है। इसके बाद में हम बात करें कि कोड फोर कुन, किन स्टूडेंट को fill करना है, तो कोड फोर उन स्टूडेंट को fill करना है जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास पास करने के बाद में किसी साइंस के कोर्स में एडमिशन ले रखा है या फिर किसी Medical College में वो अभी पढ़ाई कर रहे हैं, जैसे बीएमएस की पढ़ाई कर रहे हैं, Bds की पढ़ाई कर रहे हैं, तो साइंस स्ट्रीम के कोर्स में अगर वो, वो आगे फर्दर स्टडी कर रहे हैं तो ऐसे कैंडिडेट को कोड फोर fill करना है। ये स्टूडेंट को ज़्यादातर डाउट रहता है, जैसे बीएमएस में जिन्होंने एडमिशन ले लिया वो नीट की तैयारी कर रहे हैं, नीट का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो वो कोड फोर भर दें इसमें इस बार। और बाकी जैसे नर्सिंग के स्टूडेंट हैं, पैरामेडिकल के स्टूडेंट हैं, तो वो यहाँ पर कोड फोर फिल कर दें जो फर्दर स्टडी कर रहे हैं इन कोर्सेज के लिए। अब इसके बाद में हम बात करें कोड फाइव की, तो जो स्टूडेंट बीएससी फर्स्ट ईयर के हैं या फिर बीएससी अभी सेकंड ईयर में हो गए हैं, तो ऐसे कैंडिडेट कोड फाइव फिल करेंगे, यानी कि बीएससी फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के स्टूडेंट कोड फाइव फिल करेंगे, जिनके फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी में कम से कम दो सब्जेक्ट इसमें शामिल होनी चाहिए, तो ऐसे स्टूडेंट कोड फाइव फिल करेंगे। इसके बाद में जिन्होंने बीएससी कंप्लीट कर लिया है वो कोड सिक्स फिल करेंगे, यानी कि बीएससी पास कर लिया है, इनमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी, बोटनी, जूलॉजी, इनमें कम से कम दो सब्जेक्ट तो होना चाहिए। अगर इन सब्जेक्ट से वो पास किया है कोड सिक्स भरेंगे, अगर इन सब्जेक्ट के अलावा इन पास किया है तो वो कोड टू ही भरेंगे। इसमें कोड सेवन Abroad स्टूडेंट के लिए है, जिन्होंने Foreign से फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी से 10+2 या फिर qualifying एग्ज़ाम पास की है, तो वो स्टूडेंट कोड सेवन फिल करेंगे, यानी कि जो Abroad से हैं, जिन्होंने Abroad से पास की है। तो इस प्रकार से आप कोड भरेंगे। अब मैं आपको बता देता हूं कि ज़्यादातर डाउट उन स्टूडेंट को होता है जो मेडिकल की ऑलरेडी पढ़ाई कर रहे हैं, जैसे B A, B M S C, B A, B M A, sorry B S M S, B M S, B H M S, इस प्रकार के कोर्स कर रहे हैं या फिर Bds कर रहे हैं, तो ऐसे कैंडिडेट इसमें कोड फोर फिल कर दें, ज़्यादातर उन्हीं स्टूडेंट को डाउट रहता है। अब मैं आपको बता दूं कि इसमें जो कोड वन और कोड टू है ये मेन कोड ही हैं। अगर आप Appearing हैं तो कोड वन भरना, अगर आपने पास कर ली है, ये qualifying एग्जाम पास कर ली है, तो इसमें आप कोड टू भरेंगे तो भी कोई मिस्टेक नहीं है, चाहे आपने कहीं भी एडमिशन लिया हो, यानी कि कोड टू भी आपके लिए एप्लीकेबल है। तो ये एक छोटा सा आपका डाउट था, मैं सोच रहा हूँ कि ये डाउट क्लियर हो चुका होगा। अगर फिर भी आपको इसके बारे में कुछ डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो मिलते हैं नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।